हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सोचा है कि प्रोडक्ट को हम लोग कवर कैसे करते हैं? कभी उसको कवर करने के लिए हम लोग पेपर बैग्स का यूज़ करते हैं, कभी प्लास्टिक कंटेनर्स का यूज़ करते हैं, कभी ग्लास कंटेनर्स का यूज़ करते हैं, कभी प्लास्टिक ट्यूब्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब क्यों किया जाता है? तो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर आज आपको मिलने वाला है, क्योंकि जब भी हम लोग क्लास ट्वेल्थ में marketing management पढ़ते हैं तो उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसका नाम है प्रोडक्ट मिक्स। प्रोडक्ट मिक्स में हम लोग प्रोडक्ट्स के वेरियस मिक्स को समझते हैं और उसका एक इंपॉर्टेंट मिक्स है packaging. तो marketing management करने के लिए सभी कंपनीज packaging का यूज करती हैं। तो चलिए समझते हैं कि packaging क्या होती है और इसके क्या-क्या लेवल्स हैं और इसके क्या-क्या फंक्शंस और इंपॉर्टेंस हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि packaging क्या होती है। तो packaging का मतलब होता है an act of designing and developing the container और wrapper of a product. Good packaging often helps in selling the product, so it is called silent salesman. Packaging का मतलब होता है कि एक कंटेनर या रैपर डेवलप करना जिसमें आप अपने प्रोडक्ट को कवर कर सकते हो। गुड packaging हमेशा से किसी भी प्रोडक्ट के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है क्योंकि उससे आपकी सेलिंग बढ़ जाती है। अच्छी packaging को देखकर ज़्यादातर कस्टमर्स अट्रैक्ट होते हैं और आपके प्रोडक्ट को बाय करते हैं। इसीलिए packaging को हम लोग साइलेंट सेल्समैन बोलते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है कि why packaging is called silent salesman. तो इसका आंसर यही है कि packaging को ही देखकर कस्टमर अट्रैक्ट होते हैं और प्रोडक्ट को परचेज करते हैं, इसीलिए इसको हम लोग साइलेंट सेल्समैन बोलते हैं। अब इसका एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या packaging एक ही तरीके से होती है या उसके अलग-अलग टाइप्स हैं। तो निश्चित ही उसके अलग-अलग टाइप्स या लेवल्स होते हैं। तो पहला जो लेवल है उसको हम लोग primary packaging बोलते हैं। primary packaging का मतलब होता है सबसे पहली लेयर जिससे प्रोडक्ट कवर होता है, उसको हम लोग primary packaging बोलते हैं। for एग्जाम्पल, अगर आप टूथपेस्ट यूज करते हैं तो टूथपेस्ट का जो ट्यूब होगा जिसको आप स्क्वीज करते हैं टूथपेस्ट निकालने के लिए, तो पहला जो लेवल होता है उसको हम लोग primary packaging बोलते हैं। फिर आपने देखा होगा कि जब भी आप टूथपेस्ट मार्केट से खरीदते हो तो वो एक कार्डबोर्ड के बॉक्स में कवर होके आता है। इसको हम लोग secondary packaging बोलते हैं। ये सेकंड लेवल ऑफ packaging मानी जाती है। इसके बाद आप देखते हैं कि दुकान वाले जब भी टूथपेस्ट को खरीदते हैं तो इंडिविजुअल पैकेट्स नहीं खरीदते हैं। उनको जब भी टूथपेस्ट के बंडल्स खरीदने होते हैं तो वो एक बड़े से कार्टून को खरीदते हैं। उस कार्टन को हम लोग थर्ड लेवल ऑफ packaging बोलते हैं, जिसका नाम है transportation packaging. तो ये होती हैं three levels of packaging. Transportation packaging का यूज होता है गुड्स को आसानी से मूव करने में, उसको स्टोर करने में, ट्रांसपोर्टेशन करने में काफ़ी हद तक हेल्प मिलती है और साथ-साथ में उसको हैंडलिंग करने में भी बहुत आसानी मिलती है। तो ये हैं आपके वेरियस लेवल्स ऑफ packaging. पहला primary packaging यानी बेसिक कवर, सेकंड है secondary packaging यानी बेसिक कवरिंग के ऊपर जो हम लोग एक और एडिशनल लेयर देते हैं जिसको हम लोग secondary packaging बोलते हैं, और थर्ड होता है एक बंडल ऑफ सेकेंडरी पैकेट जिसको हम लोग transportation packaging बोलते हैं। तीनों ही अपना अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करने में, स्टोर करने में, प्रमोट करने में। अब इसके बाद हमको ये जानने की जरूरत है कि packaging का काम क्या है, जो असली मुद्दा है। तो चलिए समझते हैं कि Functions of packaging क्या-क्या होती हैं। packaging का पहला काम होता है product identification. Packaging helps in identification of product. किसी भी प्रोडक्ट को पहचानने में सबसे पहला काम packaging करती है। आप उसके अंदर के सामान को नहीं देखते हैं, उसके आउटर कवरिंग को देखते हैं और उसी से आप सामान परचेज करते हैं। सेकंड है आपका product protection. The main function of packaging is to provide protection. Packaging करने का एक और मोटिव होता है कि जो भी अंदर सामान है उसको सेफ रखा जाए, उसको बाहर के इन्वायरमेंट में जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे कि मॉइस्चर, हीट, कोल्ड, इससे बचाया जा सके ताकि आपका प्रोडक्ट लंबे समय तक चले। इसी को हम लोग बोलते हैं प्रोडक्ट प्रोटेक्शन। थर्ड है आपका फैसिलिटेटिंग यूज ऑफ प्रोडक्ट। कई packaging ऐसी होती हैं जिससे प्रोडक्ट को हैंडल करना और यूज करने में आसानी होती है और साथ-साथ में उसको कैरी करने में भी आसानी होती है। जैसे कि मैंने आपको पिछले उसमें एग्जांपल दिया टूथपेस्ट का ट्यूब। आप इमेजिन करिए कि कभी भी अगर आपके पास वो ट्यूब ना हो तो फिर आप टूथपेस्ट कैसे स्क्वीज करेंगे।
कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ना हो तो कैसे आप कोल्ड ड्रिंक को ड्रिंक करेंगे? तो ये सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है packaging. और नेक्स्ट फंक्शन है प्रोडक्ट प्रमोशन, सबसे इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने बताया आपको कि packaging is called silent salesman. Packaging आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अच्छी और अट्रैक्टिव packaging काफ़ी सारे कस्टमर्स को अट्रैक्ट करती हैं कि आपका सामान वो परचेज करें। फोर्थ है rising standards of health and sanitation. अगर आप अच्छी packaging करते हैं, हाइजीनिक packaging करते हैं, तो उसमें एडल्टरेशन करने के चांसेस कम होते हैं। और आजकल लोग भी पैक्ड प्रोडक्ट्स को परचेज करने में ज़्यादा इंटरेस्ट शो करते हैं as compare to open products, क्योंकि उनका मानना यह होता है कि जब भी सामान पैक्ड होता है तो उसमें एडल्टरेशन के चांसेस कम होते हैं। नेक्स्ट है सेल्फ सर्विस आउटलेट्स। जैसे जैसे मॉल कल्चर बढ़ता जा रहा है, डिपार्टमेंटल स्टोर्स बन रहे हैं, वैसे वैसे कस्टमर्स सेल्फ सर्विस की तरफ ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं अपने आप को। वो यहाँ मॉल्स में जाते हैं बिना किसी के हेल्प के, खुद ही प्रोडक्ट्स को पिकअप करते हैं और अपने कार्ट में स्टोर करते हैं। तो ये सब काम करने के लिए packaging सबसे इंपॉर्टेंट होती है। डिपार्टमेंटल स्टोर्स में कभी भी कोई प्रोडक्ट ओपन फॉर्म में आपको नहीं मिलेगा, वो हमेशा पैक्ड फॉर्म में मिलेगा। वो इसीलिए दिया जाता है ताकि आपका सामान प्रॉपरली पिकअप करने में आसानी हो और साथ-साथ में उसमें प्रिकॉशंस भी होते हैं, सेफ्टी भी होती है, जिससे आपको सामान को हैंडल करने में ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आती है। Next is innovational opportunities. Innovation in the area of packaging has increased the shelf life of the products. Tetra Paks for milk is the example of this. धीरे-धीरे पैकिंग में भी इनोवेशंस हो रहे हैं। आजकल हम लोग प्रिजर्वेटिव्स का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से आप किसी भी फूड प्रोडक्ट्स को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। यानी सीधी तौर पे हम उसकी लाइफ को इंक्रीज करते हैं by using good packing methods. सबसे अच्छा एग्जाम्पल्स है मिल्क प्रोडक्ट्स का, चाहे वो आपका मिल्क हो, चाहे वो घी हो, चाहे वो कर्ड हो या बटर हो। आजकल ज़्यादातर अच्छी पैकिंग में सील्ड होकर आते हैं और उसमें ऐसे केमिकल्स मिलाए जाते हैं ताकि आपका प्रोडक्ट जल्दी ख़राब ना हो। तो सीधी तौर पे ऐसे इनोवेशनल जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो प्रोडक्ट की लाइफ को बढ़ा रहे हैं और कंज्यूमर्स को भी काफ़ी हद तक हेल्प कर रहे हैं उसको स्टोर करने में। नेक्स्ट है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन।
आजकल हर प्रोडक्ट के इतनी ज़्यादा वैरायटीज़ हैं, इतने ज़्यादा ब्रांड्स हैं कि कस्टमर्स यही सोचकर परेशान रहते हैं कि हम क्या परचेज करें, किस ब्रांड को प्रेफर करें। तो आजकल ज़्यादातर ब्रांड्स अपने यूनिक पैकिंग मेथड्स का यूज़ करती हैं ताकि वो अपने कस्टमर्स को कन्विंस करें और अपने प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करने में कस्टमर्स की हेल्प करें। सभी ब्रांड्स की अपनी अपनी पैकिंग की पहचान होती है, लोग उस पैकिंग की पहचान से ही उस प्रोडक्ट को पिकअप करते हैं। उसका कलर होता है, उसका लेबलिंग का एक स्टाइल होता है, उसको ही कस्टमर दूर से पहचान लेते हैं। जैसे red label tea, green label tea, इनका जैसा नाम है वैसे ही इनके पैकेट का कलर होता है। तो लोग आसानी से दूर से ही समझ जाते हैं कि ये रेड कलर का बॉक्स है तो यानी रेड लेबल टी है, ये ग्रीन कलर का बॉक्स है तो ग्रीन लेबल टी है। इस तरीके से प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करने में और डिफ्रेंशिएट करने में ज़्यादा हेल्प मिलती है, खासकर मॉल्स में, डिपार्टमेंटल स्टोर्स में, जहां कस्टमर्स खुद से सामान परचेज करना चाहते हैं तो वहां पर ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये हैं आपके functions of packaging, levels of packaging और इंपॉर्टेंस ऑफ packaging. निश्चित ही आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इसको अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर लाइक शेयर करें। हमारा चैनल MISSION COMMERCE जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे दी गई बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही हमारे इंटरेस्टिंग वीडियोस को आप फ्यूचर में भी देखते रहें। तब तक के लिए थैंक यू।